आज देश का गुजरात की धर्ती का एक महान संबूत हम सभी से बहुत दूर चला गया है हम सभी के प्रिय स्रद्धे केशुबय पटेल जी उनके नीधन के समाचार मैं कलपणा ही नहीं कर सकता हूँ केशुबय का जाना मेरे लिए किसी पिता तुल्ले के जाने की तरह है उनका नीधन मेरे लिए ऐसी ख्षती है जो कभी पूरी नहीं हो पाएगी करीब छै दसक का सार्वजनिक जीवन और अखंड रुच से एकी लक्ष राष्ट भक्ती राष्ट रहीत केशु भाई एक विराठ व्यक्तित्व के धनी थे एक तरफ व्यवहार में सौम्यता और दूसरी तरफ फैसले लेने के लिए द्रड इच्छा शक्ति उनकी बहुत बड़ी खासियत थी उन्होंने अपने जीवन का प्रतिपल समाज के लिए समाज के हर वर्क की सेवा के लिए समर्पित कर दिया था उनका हरी कारिय गुजरात के विकास के लिए रहा उनका हर फैसला प्रतेग गुजराती को ससक्त करने के लिए रहा एक बहुती साधारण किसान परिवार से उठकर निकलने वाले हमारे केश्व भाई किसान के गरीब के उन दूखों को समझते थे उनकी तकलीफों को समझते थे किसानों का कल्यान उनके लिए सर्वोपरी था विधायक रहते हुए, साउसद रहते हुए, मंत्री या फिर मुख्यमंत्री रहते हुए केश्व भाई ने अपनी योजनाओं में, अपने फैसलों में किसानों के हितों को सर्वोच्च प्रात्फिक्त आ दी गाउं, गरीब, किसान के जीवन को आसान बनाने के लिए उन्होंने जो काम किया राश्ट भक्ति और जन भक्ति के जिन आदर्शों को लेकर वो जीवन भर चले वो पीडियों को प्रेरित करती रहेगी केशु भाई, गुजरात के रंग रंग और रग रग से परिचीत थे उन्होंने जनसंग और भाजबा को गुजरात के हरक्षेत्र में पहुँचाया हरक्षेत्र में मजबूत किया मुझे आद है, इमर्जन्सी के दिनों में किस तरह केशु भाई ने लोकतंत्र की रक्षा के लिए संगर्ष किया, पूरी ताकट लगा दिये केशु भाई ने मुझे जैसे अनेकों साधान कारेकरताओं को बहुत कुछ सिखाया, हमेशा मारदर्सन किया प्रधान मंतरी बनने के बाद भी मैं निरंतर उनके संपर्क में रहा गुजराज जाने पर मुझे जब भी अवसर मिला मैं उनका आशिरवार लेने भी गया अभी कुछ सब्ता पहले ही सोमना ट्रस की वर्चुल बैटक के दौरान भी मेरी उनके साथ बहुत देर तक बातचित होई और वो बहुत प्रसन्न नजर आ रहे थे कोरोना के इस काल में मेरी फोन पर भी उनसे कई बार बातचित होई मैं उनकी सहत के बारे में उर्थता रहता था करीब 45 साल का नीकट परीचा है संगर्धन हो, संगर्ष हो, व्यवस्ता का विशे हो दी हो रचना का विशे हो आज एक साथ अनेक घटनाएं मेरे स्मृति पटल पर आ रही है आज भाजवबा का प्रत्तेक कारकरता मेरी तरही बहुत दुखी है मेरी संवेदनाएं केशु भाई के परिवार के साथ है संपूर्ण भाजवा परिवार के साथ है उनके सुप चिंतकों के साथ है दुख की इस गड़ी में मैं उनके परिवार के साथ निरंतर संपर्क में हूँ मैं इस्वर से प्रार्षना करता हूँ कि केशु भाई को अपने चरणों में स्थान दे उनकी आत्मा को शांती प्रदान करे ओम शांती शांती शांती